नमस्कार, एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है Explore More में। आज हम लोग बात करने वाले हैं न्यूजीलैंड वर्सेस इंग्लैंड की वनडे सीरीज़ की ट्रेडिंग पिक्स के बारे में। बेसिकली अगर आप लोग इस चैनल को फॉलो करते हो तो आप लोगों को पता होगा ट्रेडिंग में मैंने हाल ही में बहुत सारा प्रॉफिट अर्न करा है और बहुत सारे आप लोगों को पिक्स प्रोवाइड करी हैं जो कि बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद रही हैं। तो अगर आप लोग कुछ पैसिव इनकम जनरेट करना चाहते हो और थोड़ा बहुत हल्का फुल्का एक्स्ट्रा इनकम जनरेट करना चाहते हो, सिंपली चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर सकते हो। बिना टाइम वेस्ट करें हम डायरेक्टली बात करते हैं न्यूजीलैंड वर्सेस इंग्लैंड की। तो बेसिकली आप लोग जानते हो कि इंग्लैंड होम साइड है और हालांकि न्यूजीलैंड ने अच्छा कमबैक करा टी ट्वेंटी में, बट मुझे लगता है इंग्लैंड डोमिनेट करेगी यहाँ पे वनडे सीरीज़। तो इसलिए मैं इंग्लैंड के प्लेयर ज़्यादा प्रेफर करूँगा। आप लोग चाहो तो न्यूजीलैंड के प्लेयर्स भी पिक कर सकते हो और न्यूजीलैंड के कौन कौन से प्लेयर आप लोग पिक कर सकते हो आप लोगों को डेफिनेटली मैं सजेस्ट कर दूँगा। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं डेवॉन कॉनवे से, आउट ऑफ फॉर्म चल रहे हैं, इनको मैं बाई करने की सजेशन नहीं दूंगा क्योंकि रिसेंट अगर रिसेंट के पंद्रह मैच भी उठा लूँ ना उसमें सिर्फ दो अच्छी इनिंग्स आई हैं, तो इसलिए मैं इसको सजेस्ट नहीं करूँगा। आप लोग चाहो तो पिक कर सकते हो। हाईएस्ट रेट पे अवेलेबल है, ढाई सौ पॉइंट में अवेलेबल है और चार मैच होने वाले हैं, उस बेसिस पे मैं इसको सजेस्ट नहीं करूँगा। आप लोग चाहो तो पिक कर सकते हो। सैम करन को ना लेने का एक सिंपल सा रीज़न है मेरा, बाई की अच्छी चॉइस है आ, क्योंकि ये बैटिंग बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूट करता है और फील्डिंग से भी कंट्रीब्यूट करता है, बट इसको ना लेने का सिर्फ एक रीज़न है क्योंकि बैटिंग बहुत लोअर डाउन the order करता है और इंग्लैंड की जो बैटिंग साइड है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। मतलब आप ये लगा लो कि अगर पाँचवें छठे नंबर पे जॉश बटलर आ रहा है टॉप क्लास बैट्समैन, तो सैम करन की जगह तो कहाँ ही बनेगी। आठवें नंबर पे अगर खेलेगा तो उसको लेने का कोई तुक नहीं है बैटिंग से। बॉलिंग में स्टार्टिंग के ओवर करेगा और स्टार्टिंग के ओवर में अगर विकेट नहीं मिलती तो वैसे विकेट नहीं मिलेगी क्योंकि बॉलर्स भी इन पे बहुत टॉप क्लास है। तो इस वजह से मैं सैम करन को ड्रॉप कर रहा हूँ। आप लोग चाहो तो पिक कर सकते हो। सेल की अच्छी चॉइस हो सकता है क्योंकि बैटिंग आने के इसके चांसेस कम है क्योंकि मुझे लगता है इंग्लैंड डोमिनेट करेगी। ठीक है, जॉश जॉय रूट को ले सकते हो। जो रूट को लेने का एक सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि इसमें सिर्फ बैट्समैन गिवन है, बट जो रूट बॉलिंग भी कर सकता है और बॉलिंग जब भी करता है ना ये विकेट लेता है, तो काफ़ी अच्छा बैट्समैन भी है, टेक्निकली सॉलिड है, तो अच्छी चॉइस बन सकता है बाई के लिए। बट मैं इसको बाई नहीं कर रहा, मैं जॉनी बेयरस्टो को बाई करने वाला हूँ। मेरी टॉप पिक यही रहने वाला है क्योंकि रीसेंट फॉर्म बहुत बेहतरीन है, कैचिंग पोजीशन में भी रहता है और सबसे बढ़िया बात यह है ना कि जो इसका बैट फ्लो है बहुत ज़्यादा बढ़िया है। ठीक है, बहुत जल्दी रन बनाता है, छक्के चौके मारता है, ये नहीं टिक्के भी खेलता है, टेक्निकली भी सॉलिड है और साथ ही साथ ये हार्ड हिटिंग भी करता है, छक्के चौके बहुत मारता है, तो काफ़ी अच्छे पॉइंट दे सकते हैं। इसलिए सबसे अच्छी चॉइस मुझे बाइक ही यही लग रही है। आप लोग चाहो तो इसकी जगह जो रूट को प्रेफर कर सकते हो, बट मेरे हिसाब से बेस्ट हो सबसे अच्छी चॉइस है रीसेंट फॉर्म देखते हुए। उसके बाद डेरिल मिचेल यहाँ पे एज ए बैट्समैन गिवन है, बट ये ओडीआई में बॉलिंग करेगा और ओडीआई में इसके रिकॉर्ड बहुत ज़्यादा बेहतरीन है। ये दोनों टॉप पिक है मेरी। अगर आप लोग कुछ दो ही प्लेयर पे इन्वेस्ट करना चाहते हो, कुछ फ्यू शेयर्स लेना चाहते हो, दस दस शेयर लेना चाहते हो, ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं है, तो मैं आप लोगों को बोलूँगा कि इन दोनों प्लेयर्स को प्रेफर कर सकते हो क्योंकि इन दोनों में से एक बंदा बहुत अच्छा प्रॉफिट दे के जाएगा। अगर न्यूजीलैंड साइड डोमिनेट करती है हल्की फुल्की तो इसका बहुत बड़ा रोल रहेगा और अगर इंग्लैंड साइड डोमिनेट करती है तो बेयरस्टो का बहुत बड़ा रोल रहेगा। तो दोनों ही बहुत ही टॉप क्लास बैट्समैन है और मिचेल शायद वन डाउन या टू डाउन खेलेगा। अगर Will young को चांस मिलता है यहाँ पे मेरी थर्ड चॉइस है। अगर Will Young को चांस मिलता है, ठीक है, तो टॉस के बाद भी ये एक्टिव रहेगा तो डेफिनेटली Will Young को प्रेफर कर सकते हो। अगर वन डाउन खेलेगा तो काफ़ी अच्छी चॉइस हो सकता है बाई की, बट अगर नहीं खेलता है तो मिचेल डायरेक्टली खेलेगा वन डाउन, जो कि बहुत ही अच्छी चॉइस हो जाता है। वन डाउन भी खेलेगा और सिक्स बॉलिंग ऑप्शन भी है, तो काफ़ी अच्छी चॉइस हो जाएगा, इसलिए इसको बाई कर सकते हो। और यहाँ पे मैंने जैसे कि आपको बताया, अगर Will Young खेलता है ना, टॉस के बाद मैं देखूँगा, अगर Will Young खेलता है तो टेक्निकली बहुत सॉलिड बैट्समैन है, ठीक है, विकेट ईजिली नहीं देता है। और जितने भी इसने लिस्टे के मैचेस खेले हैं बहुत ही प्रॉपर खेले हैं, मतलब उसमें काफ़ी सारी हंड्रेड्स भी हैं इसकी, तो काफ़ी अच्छी पिक हो सकता है। अगर ये खेलता है तो इसको डेफिनेटली प्रेफर कर सकते हो। कंपनसेशन की जहाँ बात आ जाती है, जहाँ प्लेयर नहीं खेलता तो वहाँ पे नुकसान होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, क्योंकि मैं आज तक एक ही ट्रेडिंग वाली लीग हारा हूँ, एक ही सीरीज़ हारा हूँ जिसमें आ, मैंने हेली मैथ्यूज़ को लिया था और उसमें सिर्फ कंपनसेशन की वजह से आ रहा था, क्योंकि कंपनसेशन उसने कई मैचेस नहीं खेले थे और कंपनसेशन मिली तो फिर वो काफ़ी डिक्लाइन हो जाता है, ठीक है। तो इसलिए ये थर्ड चॉइस हो सकता है, Will Young को आप लोग बाय कर सकते हो, बट ये मैं टॉस के बाद आप लोगों को बताऊंगा बाय करना है कि नहीं, बट मेरे हिसाब से खेलेगा और खेलेगा तो वन डाउन या टू डाउन ही खेलेगा, तो अच्छी चॉइस हो सकता है। सेल के लिए यहाँ पे फिन एलन अच्छी चॉइस हो सकता है, हार्ड हिटिंग बैट्समैन है, हमेशा जल्दी विकेट दे जाता है। चार ही ओडीआई और इंग्लैंड की जो बॉलिंग साइड है मुझे नहीं लगता ये टिक पाएगा। फिन एलन को आप लोग ड्रॉप कर सकते हो। हालांकि पहले जो दो मैचेस थे वो बैटिंग सरफेस पे है तो अच्छे रन बना सकता है। अगर पहले दो मैचेस में रन नहीं बनाता फिन एलन तो आखिरी दो मैचेस में रन बनाने के चांसेस कम ही हैं, क्योंकि लॉर्ड्स पे रन बनाएगा नहीं, ठीक है। टॉम लैथम एक इकलौती ऐसी न्यूजीलैंड की चॉइस है जो मैं आप लोगों को बोलूँगा कि रिलायबल है, आप लोग पिक कर सकते हो, क्योंकि ये टेक्निकली विकेट नहीं देता है, सिंगल डबल पे ज़्यादा रिलाई करता है, टेस्ट में भी अच्छा स्कोर करता है, तो टेस्ट टाइप बैट्समैन है, ओडीआई में भी टिक के खेलना ज़रूरी है, तो ये अच्छी बैट अच्छी प्रेफरेंस हो सकता है। अगर आप लोग किसी बैट्समैन को लेना चाहते हो न्यूजीलैंड से तो टॉम लैथम आप लोगों की बहुत अच्छी चॉइस हो सकता है। तो मेरे हिसाब से अभी तो मेरे को दो ही प्लेयर पसंद आ रहे हैं, एक बेयरस्टो एक मिचेल, और Will Young को मैं लेना चाहूँगा। मेरा ये तीसरी पिक मैं सपोज कर लेता हूँ ये हो जाएगी, बट उसके अलावा मेरे को और भी कोई प्लेयर ऐसा नहीं लग रहा जो गारंटी रिटर्न या गारंटी प्रॉफिट दे जाएगा। जो रूट अच्छी चॉइस है, टेक्निकली सॉलिड है और इंग्लैंड अगर डोमिनेट करेगी उसका काफ़ी अच्छा पार्ट रह सकता है। अगर आप चार प्लेयर में डिवाइड करना चाहते हो तो जो रूट चौथा चॉइस हो सकता है। तो बेसिकली इतनी सी बात है। अगर आप लोग कमेंट सेक्शन में अपने व्यूज़ दे सकते हो, मैंने अभी ये प्रॉपर बाय नहीं है, मेरी तीन ये टॉप पे कभी मैं लेके चल रहा हूँ। बाकी जो भी डिस्ट्रीब्यूशन होगा वो मैं टेलीग्राम पे पोस्ट कर दूंगा कि कौन से प्लेयर मैं पिक कर रहा हूँ फाइनल। तो सिंपली आप लोग टेलीग्राम पे जाके सब्सक्राइब भी कर सकते हो। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, देखते रहो Explore More। वीडियो हल्की सी भी हेल्पफुल लगी हो तो सिंपली चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर सकते हो। धन्यवाद।